सोमवार को कॉंग्रेस के प्रदेश उपाध्यक्ष सूर्यकांत धस्माना ने प्रेस कॉंफरेंस कर उच शिक्षा को लेकर कई सवाल उठाए। कई पद रिक्त पड़े हैं उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार धीरे धीरे इन कॉलेजों को खत्म करना चाहती है। दस्माना ने कहा कि हम किसी महाविद्याले के खिलाप नहीं हैं लेकिन आज कोई भी विद्यार थी किसी प्राइवेट कॉलेज में अगर जाता है तो सरकारी कॉलेजों के मुकाबले दो गुना पैसा देना पड़ता है। उन्होंने कहा कि इस संबन्ध में कॉंगर्स पार्टी का एक प्रतिनीधी मंडल राजपाल से भी मुलकात करेगा। आपको लॉग करना और यह भी कॉलेज से तो आप साड़े ग्यारा हजार रुपए में लॉग कर लेंगे तीन साल का लेकिन आप वही लॉग करने प्राइवेट उन्वस्टी में जाएंगे तो साड़े चार-पांच लाग रुपिया आपका लगेगा। सरकार की साजिश है कि इन एड़ेट कॉलेजिस को खदम करो प्राइवेट उन्वस्टी को बढ़ावा दो 26 प्राइवेट उन्वस्टी प्राइप लाइन में हैं जिनको सरकार आने वाले समय में विधान सभा में एक्ट ला करके बनाने जा रही है। आप इन तमाम प्रीमिर एंश्टीूशन को नित्यान स्वामी राजी के पहले मुक्मत्री काम चलाओ सरकार के वो डियेवी कॉलिज के अध्यक्षु रहे हैं यांके तमाम बड़े-बड़े लोग येवी कॉलिज से DBS कॉलिज से MKP कॉलिज से SDRR कॉलिज से इने प्रीमिर इंस्ट्यूशन को आप समात करने की जो साजिश कर रहे हो उसके खिलाब हम मामहिम राज़िपाल को ग्यापन देने जा रहे हैं कॉल हमारी कॉंगर्स पार्टी का एक हायर पायोड डेरिकेशन बहुत जल्दी मामहिम राज़िपाल से बिलेगा क्योंकि वह चांसलर इंविश्टिस के और जो पंदरा सूत्री है मैंने आपको बाते बताई चाहे नियुक्तियों का मामला हो टीचिंग नॉन टीचिंग में चाहे एड का मामला हो एड समय पर नहीं मिलने के कारण चार-चार महीने तरका टीचर्स को नहीं मिल पाती